हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? फिर से दोस्तों एक नई केंद्रीय विद्यालय संगठन की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। टीजीटी शिक्षक भर्ती 2024 से जुड़ा हुआ नोटिफिकेशन एडवर्टाइजमेंट दोस्तों इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया जाएगा। और इस एडवर्टाइजमेंट जो टीजीटी से जुड़ा हुआ सारी लेटेस्ट अपडेट एक ही वीडियो में शेयर किया जाएगा। दोस्तों आप वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक जरूर से जरूर देखिएगा। ऑल ओवर इंडिया लेवल से जितने भी दोस्तों कैंडिडेट केंद्रीय विद्यालय का वेट कर रहे थे, फाइनली उनका इंतजार अब समाप्त हो चुका है। सो दोस्तों केंद्रीय विद्यालय की तरफ से टीचिंग एंड नॉन टीचिंग की पोस्टें परमानेंट रिक्रूटमेंट के लिए जारी कर दी गई हैं। यदि आप पीजीटी का नोटिफिकेशन नहीं देखें दोस्तों, प्रीवियस वीडियो में आप देख सकते हैं और इसी चैनल में डाला हुआ है। और ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर में बात करने वाले हैं दोस्तों, टोटल पोस्ट के बारे में बात करूं दोस्तों तो टोटल जो पोस्ट जारी की गई है वर्ष 2024 के लिए वो 3176 पद हैं, जिसमें से हिंदी की बात करें तो 377 पद, इंग्लिश के लिए 401 पद, संस्कृत के लिए 245, सोशल स्टडी के लिए तीन सौ अंठानवे, मैथमेटिक्स के लिए 426, साइंस के लिए 304, पीएचई के लिए देख लें 435, आर्ट उर्दू के लिए दो सौ इक्यावन और डब्ल्यू ई वर्क एक्सपीरियंस के लिए तीन सौ उनतालीस पद जारी किए गए हैं। यदि कैटेगरी वाइज बात करें दोस्तों तो अनरिजर्व में एक हज़ार तीन सौ पाँच, ओ बी सी के लिए आठ सौ चौवन, एस सी के लिए चार सौ इकहत्तर, एस टी के लिए दो सौ तैंतीस, ई डब्ल्यू एस पर तीन सौ तेरह, टोटल तीन हज़ार एक सौ छिहत्तर, ओ एच के लिए इक्यावन, बी एच के लिए उनतीस, एच एच के लिए चार, छः और अदर्स के लिए चार वैकेंसी रिलीज की गई है। यदि दोस्तों इसकी जो एसेशनल क्वालिफिकेशन है या इसकी जो एज क्राइटेरिया है जो फॉर्म अप्लाई करने की, पीजीटी का आप तो नोटिफिकेशन दोस्तों अब तक देख ही चुके होंगे। तो वहीं दोस्तों आप टीजीटी का नोटिफिकेशन देख लें जो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए आया हुआ है। इसमें वैकेंसी के बारे में बात करें किस किस पदों पर, तो English, Hindi, social study, science, Sanskrit, mathematics, physical health in education, art education and work experience post code के लिए वैकेंसी जारी की गई है, जिनके लिए दोस्तों पे स्केल देख लें चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार रुपये पर मंथ इनको सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। जो अपर एज लिमिट है दोस्तों थर्टी फाइव ईयर होनी चाहिए। अब एसेशनल क्वालिफिकेशन देख लें जो इनके लिए फॉर्म अप्लाई करने के लिए हैं, तो फोर ईयर का इंटीग्रेटेड डिग्री पचास परसेंट अंकों के साथ होना चाहिए and bachelor degree subject wise होना चाहिए। या तो दोस्तों जैसे टीजीटी इंग्लिश के लिए इंग्लिश की सब्जेक्ट थ्री ईयर का कोर्स हो, हिंदी के लिए हिंदी के हिंदी और एसएसटी के लिए एनी टू फॉलोइंग सब्जेक्ट जो एसएसटी में चलती हैं, जैसे कि history, geography, economics, political science at least दो सब्जेक्ट एंड टीजीटी साइंस के लिए बॉटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री होनी चाहिए। संस्कृत में फॉर्म अप्लाई करने के लिए संस्कृत इनकी तीन सब्जेक्ट के साथ और टीजीटी मैथ के लिए physics, chemistry, electronics, computer science, statistics, इसमें से दो सब्जेक्ट आपके पास हो तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इनके अलावा दोस्तों आपने यदि बीएड किया हो तभी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपने डीएड किया तो दोस्तों टीजीटी केंद्रीय विद्यालय में फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इनके अलावा दोस्तों Pass central teacher eligibility test paper number second आपका कंडक्ट सीबीएसई द्वारा जो कराया जाता है पास होना चाहिए। इनके अलावा दोस्तों टीजीटी की देख लें, बक्स वर्क एक्सपीरियंस भी वैकेंसी को रिलीज किया गया है। तो तीन अलग अलग भी डिपार्टमेंट की तरफ से वैकेंसी को रिलीज किया गया है। अब दोस्तों एज का रिलैक्सेशन देख लें, जो एज का रिलैक्सेशन है शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइबल के लिए दोस्तों पाँच सालों की छूट है। अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए तीन सालों की, women all category and for teaching post code के लिए जैसे TGT PGT PRT post code के लिए दस सालों की छूट एंड केवीएस एम्प्लॉय के लिए no age bar and candidate यदि तीन साल सेंट्रल गवर्नमेंट में काम किया है तो जनरल कैटेगरी के लिए पाँच सालों की छूट रहेगी। ओबीसी में आठ साल, एसटी एससी दस सालों की इनको इसके एक्स्ट्रा छूट दी जाएगी। यदि इनकी इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बात करें दोस्तों तो तीन फरवरी से 2024 से फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएंगे और तेरह मार्च तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। रात को ग्यारह बज के उनसठ यानी बारह बजे तक फॉर्म अप्लाई किया जा सकता है। इस वैकेंसी से जुड़ी हुई कोई भी लेटेस्ट अपडेट हो दोस्तों तो हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर से ज़रूर अपडेट करें और इस चैनल को दोस्तों ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि केंद्रीय विद्यालय D triple B and others teacher से रिक्रूटमेंट से जुड़ी सारी अपडेट प्रोवाइड कराई जाती हैं।